श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्तिधी ले कर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तों ये दिन आप के लिए खास है जी हाँ आज चंद्रमा की पोजिशन बहुत बढ़िया रहेगी चंद्रमा इस दिन आपकी कुणली में दसवे भाव में है ये कर्म भाव है इस दिन मान सनमान प्राप्त होगा धन अरजित करने के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहेगा तो आर्थिक स्थिती और अच्छी होगी दसवा भाव कर्म भाव है यानि नोकरी, बिजनेस आपके प्रोफेशन में आपको काफी लाब मिलेगा नए मोके भी मिल सकते है काम का बोज आप पर जरूर रहेगा और उस वज़े से शायद थोड़ी एनरजी की कमी भी मैसूस हो सकती है लेकिन अंतता रिजल्ट्स आपके ही पक्ष में रहेंगे दोस्तो एक बात याद रखे चंद्रमा कर्म भाव में होने के कारण आपको कर्म पर विश्वास करना होगा भागे के भरो से बैठने वाला दिन ये नहीं है तो आप कर्म कीजे कर्म का फल आपको अवश्य मिलेगा लेकिन अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो फल की अपेक्षा भी नहीं कर सकते इस समय में निवेश करना अच्छा रहेगा निवेश से फायदा होने के योग बन रहे है कोई जोकिम बरा फैसला भी ले सकते है ये समय आपके फेवर में है साड़ी अर्चने वा सारी परिशानिया जो आपको सता रही थी वो नहीं रहेगी सारे काम आसानी से पूरे हो जाएगे सारे पेंडिंग काम पूरे करने के लिए ये समय काफी सही है अकर कोई सरकारे काम कुरुका हुआ है तो उसे जल्द से जल्द पूरा करे सफलता मिलेगी ने दिन आपके जीवन में नए रास्ते खोल सकता है आपकी तरक्की के नए रास्ते खुल सकते हैं बस आपको सही दिशा में कर्म करना है और खुद पर विश्वास रखना है मेहनत करे और किसी भी चीज से ना डरे समय आपके साथ है दोस्तो इस दिन पिता से सहयोग प्राप्त होगा पैत्रिक संपत्ती से लाब होने की संभावना है घर में खुशी व एकता का माहोल रहेगा धर्न अरजित करने का ये सही समय है स्टूडन्स के लिए भी ये समय बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा ग्रहों की स्थितिया आपको सपोर्ट कर रही है स्टूडन्स को इस दिन मदद जरूर मिलेगी कॉंपिटिटिव एक्जयाम या सरकारी नोकरी पाने के लिए समय उत्तम है दामपत्य जीवन में भी मदूरता रहेगी पती पत्नी के बीच कोई कड़वाहट है तो वो दूर करने का ये सही मोका है जी हाँ प्रयास करे कड़वाहट दूर हो जाएगी कोई नई चीज या कोई नया वाहन खरीदना चाहते है तो समय अच्छा है बिल्कुल खरीच सकते है अच्छे योग बन रहे है कोई प्रापरटी लेनी है तो भी आपके लिए समय शुब रहेगा कही गोमने या यात्रा पर जाने का सोच रहे है तो जा सकते है यात्रा सफल रहेगी शुब रहेगी आज आपको प्रेमी की तरफ से धर्णलाब होने के संकेत है जी हाँ प्रेमी से भावनात्मक सहयोग भी इस समय में मिल सकता है अविवाहित लोगों को अपने शादी से जुड़े प्रस्ताव अपने माता-पिता के सामने रखने है तो ये समय आपके लिए सही है दोस्तो इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा थोड़ी बहुत कमरदर्थ की शिकायत इस समय में आपको सता सकती है स्वास्ते से जुड़ी समस्याय आती भी है तो कोई चोटी मोटी समस्याय आएगी कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी तो कुल मिला के स्वास्ते के लिए ये दि ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा